इस वीडियो पर हम बात करने वाले ऐसे इंसान के बारे में जो इंसान तुम्हारी ना तो वैल्यू करता है, ना तुम्हारी कोई इज्जत करता है, और एट द सेम टाइम जब तुम डिसाइड करते हो कि भाई तुम्हें उस इंसान से मूव ऑन करना है, तुम्हें उस इंसान को छोड़ना है, तो वो इंसान तुम्हारे सामने भीख मांगने लगता है कि भाई मुझे प्लीज़ मत छोड़ो, लड़की मुझे प्लीज़ मत छोड़ो, क्योंकि मैं तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ। हाँ, मैं कभी-कभी तुम्हें इग्नोर करता हूँ, कभी-कभी तुम्हें ब्लॉक कर देता हूँ, कभी-कभी तुम्हारी डिसरिस्पेक्ट कर देता हूँ, बट सच बताऊँ तो मैं तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ। जब ये वाक्य उसके मुंह से निकलते तो तुम्हारा दिल थम जाता है और तुम उसको माफ़ कर देते हो और तुम रिलेशनशिप में वापस आ जाते हो या रिलेशनशिप वापस कंटिन्यू करते हो या दोस्ती वापस कंटिन्यू करते हो। बट एट द सेम टाइम जैसे जैसे समय बीतता है वो इंसान वापस अपनी औकात तुम्हें अपनी दिखा देता है, जहाँ पर वो इंसान तुम्हें वापस ब्लॉक करना शुरू कर देता है, वापस इग्नोर करना शुरू करता है और वो इंसान तुम्हारी झांट कोई वैल्यू नहीं करता है। तुमसे समझाते समझाते थक गए हो, लेकिन फिर भी वो इंसान तुमसे वैसे ही बात कर रहा है जैसे वो पहले करता था, लेकिन उसके अंदर कोई फ़र्क नहीं आया है। फ़र्क सिर्फ इतना आया है कि जब भी तुम उससे मूव ऑन करने के बारे में सोचते हो तो वो इंसान तुमसे भीख मांगने लगता है, वो इंसान तुमको इमोशनली फूल करता है, वो इंसान तुम्हारे एक वीकनेस का फ़ायदा उठाना चाहता है या चाह रहा है या फ़ायदा उठा रहा है, वो है कि तुम उसको खोना नहीं चाहते। तो इस वीडियो पे वही बात करने वाले हैं भाई, ठीक है, क्योंकि ये तुम्हारा मोस्ट डिमांडेड क्वेश्चन था जो मैंने देखा कि यार मुझे इस पर वीडियो बनानी चाहिए। सबसे पहली चीज़ इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन अगर तुम जानना चाहते हो, सबसे एक पहली चीज़ मुझे बता, मुझे एक चीज़ बताना कि जब उसने फर्स्ट टाइम तुम्हें डिसरिस्पेक्ट किया, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार डिसरिस्पेक्ट की, तुम्हारी तुम्हारी वैल्यू नहीं की, तो तुम्हें दिल को या तुम्हें मालूम है कि वो इंसान तुम्हारी रिस्पेक्ट नहीं करता, तुम्हें मालूम है वो इंसान तुम्हारी कदर नहीं करता। तो मेरे भाई, जब कोई इंसान किसी से प्यार करता है, जैसे तुम उस इंसान से प्यार करते हो, जब कोई इंसान किसी से प्यार करता है ना, तो वो इंसान उसकी वैल्यू भी करता है, उसकी रिस्पेक्ट भी करता है, उसकी कदर भी करता है, और वो इंसान उसको भी अपनी लाइफ में रखना ही चाहता है जितना तुम रखना चाहते हो। ये होता है उस इंसान का जो एक्चुअल में तुम्हारी केयर करता है। अब ऐसा कोई इंसान जो तुम्हें बोले कि भाई अगर तुम उसे ब्रेकअप कर लोगी या कर लोगे तो अपना हाथ काट लूँगा, मैं अपनी ज़िंदगी बेकार कर लूँगा, मैं फेल हो जाऊँगा तुम्हारे लिए, मैं तुम्हारे लिए कुछ भी कर दूंगा, ऐसे इंसान की कुछ चीज़ों से तुम अट्रैक्ट भी हो जाते हो कि भाई मेरे लिए सब कुछ छोड़ने वाला है तो यार मुझे इसको नहीं छोड़ना, क्योंकि मैंने इसको अगर छोड़ दिया तो बेचारा बर्बाद हो जाएगा। भाई वो लोग बर्बाद क्या होंगे जो ऑलरेडी बर्बाद हैं, वो लोग ऑलरेडी बर्बाद हैं। वो लोग जो अपनी चीज़ों को फुलफिल करने के लिए किसी हद तक गिर सकते हैं ना, मतलब किसी से भीख मांग सकते हैं, वो पार्टनर तुम्हारा तुमसे भीख मांगता है तो साला वो अपनी चीज़ों को पूरा करने के लिए ना किसी के गांड भी चाट सकता है, और इसमें कोई संदेह नहीं है भाई। ये चीज़ देखो तू प्रूव हो जाएगी, ये चीज़ बहुत जल्दी देखो प्रूव हो जाएगी। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, जब तुम लोग मुझे बोलते हो ना बार बार कि भाई वो इंसान के पे ब्लेम करते हो ना तुम लोग, जब तुम इंसान की बुराई मुझे बताते हो ना कि वो जब तुम मुझे बताते हो ना भाई मैं ऐसे सिचुएशन से कैसे निकलूँ, वो इंसान मुझे निकल नहीं दे रहा। भाई सबसे बड़ी दिक्कत यहाँ पे ये है कि तुमने अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को कभी समझा ही नहीं, क्योंकि तुमने रिलेशनशिप को अपनी दुनिया बना ली, तुमने रिलेशनशिप को अपना वजूद बनाया, तुमने उस इंसान को भगवान मान लिया। भाई जब तुम किसी को दो कौड़ी के आदमी को इतनी ज़्यादा इज्जत देते हो जो जिस इज्जत के वो काबिल नहीं है, तो अब ऑब्वियसली बात वो अपने आप को शहंशाह ही समझेगा ना, अपने इंसान अपने आप को बहुत ही काबिल समझेगा ना भाई, क्योंकि तुमने उसको बना दिया है। तो भाई जब तुम किसी को वर्शिप करने लगते हो ना, वर्शिप करने का मतलब होता है कि उसके साथ तो खून माफ़, उसके साथ तो गलती माफ़, वो तुम्हें चीट भी कर देगा, वो तुम्हें धोखा भी दे देगा, वो तुम्हें कुछ भी कर देगा, लेकिन एट the end तुम उसको चाहते हो, इस वजह से तुम उसको छोड़ नहीं सकते और तुम्हारी वीकनेस को फ़ायदा उठा रहा है। मेरे भाई एक चीज़ याद रखना ज़िंदगी में अपने, जब तक तुम थूक के चाटने वाली हरकत को नहीं छोड़ोगे ना भाई, क्योंकि तुम थूक के चाट रहे हो दोस्त, क्योंकि थूक के चाटना मतलब सिंपल सा होता है वो इंसान जो तुम्हारी वैल्यू का, तुम उसके साथ एक रिलेशनशिप में हो, कितनी बड़ी शर्मिंदी वाली चीज़ है कि तुम एक ऐसे इंसान के साथ हो जो तुम्हारी वैल्यू नहीं करता, कदर नहीं करता। भाई मेरे को मैसेज या कमेंट करने से पहले एक चीज़ याद रखना, तेरे अंदर अगर सेल्फ रिस्पेक्ट है तो इस चीज़ से अभी के अभी मूव ऑन कर, और तेरे दिमाग में जो भी आया है भाई, कितने साल का रिलेशनशिप है, दस साल, बीस साल, दो साल, दो महीने, दो दिन, ऐसा इंसान तुम्हारे अगर लाइफ में है जो मैंने तुझे समझाया अभी, उस इंसान से मूव ऑन कर, उस इंसान को अब वहीं के वहीं ब्लॉक कर, वहीं के वहीं इग्नोर कर, जो भी है भाई उस इंसान के साथ तुझे अब एक भी दिन या एक भी घंटे नहीं रहा, उस इंसान से मूव ऑन कर भाई, क्योंकि ऐसे लोग किसी के सगे नहीं होते। इनका अगर you know मौका मिले इनको, ये तो तुम्हें भी बेच के खा जाएंगे भाई। ये ऐसे लोग हैं, ऐसे लोगों से बच कर अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट ऊपर को, सेल्फ रिस्पेक्ट अगर तुम्हारे अंदर है तो तुम ऐसे झाड़ से लोगों के चक्कर में नहीं फंसोगे और टक्कर नहीं लोगे अपने आप से, जहाँ पे तुम गिर के नीचे रह जाओ भाई। सेल्फ रिस्पेक्ट की वैल्यू करना सीख, समझ आ रहा है मेरा भाई? चल।